Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र यूपी बोर्ड से है या फिर आप एनसीईआरटी बोर्ड से हैं, याद रखो यूपी बोर्ड हो चाहे बिहार हो चाहे आपका उत्तराखंड हो, कोई भी हो, यदि आप एनसीईआरटी बोर्ड से हैं तो हाई स्कूल के यदि आपका पेपर होने वाला है, जैसे कि यूपी बोर्ड की बात करें, यूपी बोर्ड का जो पेपर होने वाला है वो चार तारीख मतलब कल होने वाला है, ठीक है। तो कल चार तारीख है, चार, ठीक है, जीरो चार, चार अप्रैल है और 2022 की बात करने वाला है। तो कल आपका पेपर होने वाला है चार तारीख को। इसमें आपको क्या क्या पढ़ के जाना है, देखो ध्यान से समझना मेरी बात को। यदि आप नब्बे परसेंट प्लस लाने वाले हैं, यदि सोच रहे हैं कि आप टॉप करें मतलब टॉपर बने, तो यार थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा। आपने मेहनत की है मुझे पता है, लेकिन बस अब इतना देखना है कि लास्ट टाइम है हमें पेपर का, अब हम क्या क्या पढ़ के जाएं, समझ रहे हो ना, क्या क्या पढ़ के जाएं। तो देखो इसमें हमें क्या क्या पढ़ के जाना है। हाई स्कूल की बात करने वाला हूँ, विज्ञान की बात करने वाला हूँ। तो देखो पाठ एक रासायनिक अभिक्रिया है। अब रासायनिक अभिक्रिया आपका पहला पेपर का चैप्टर का नाम हो जाएगा, वहीं आपका एवं रसायन और समीकरण, ये हो जाएगा रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। अब यहाँ देखो इसमें क्या क्या सबसे पहले पढ़ेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया कहते किसे हैं, रासायनिक अभिक्रिया की परिभाषा देखेंगे और रासायनिक अभिक्रिया का एक एग्जाम्पल दे देंगे, ठीक है। योगात्मक अभिक्रिया किसे कहते हैं वो हम देखेंगे, वहीं हम वियोजन अभिक्रिया को देखेंगे, उसके बाद में उपापचय और अनुपचय अभिक्रिया दोनों देखेंगे, रिडॉक्स अभिक्रिया को पढ़ेंगे। ये छोटी छोटी परिभाषाएं हैं और ये मुझे पता है आपने सब रट रखी होगी, रट मतलब रट ली होगी, मुझे पता है। जो छात्र टॉपर बनना चाहता है ना वो पहले से मेहनत करता है, समझ रहे हो। और संलक्षण के बारे में आप देखेंगे, संलक्षण क्या होता है, संतुलित रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, उसके बाद में ऊष्मा शोषी अभिक्रिया और ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, आप ये पढ़ेंगे, बाकी इसको छोड़ देना, ठीक है, खत्म। ये छोटी छोटी थोड़ी छोटी छोटी परिभाषाएं हैं और बड़े आराम से आपने याद की होंगी, मुझे पता है। दूसरे चैप्टर को ओपन करेंगे, दूसरे चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है। आपके पास गैस पेपर हो, नोट्स हो, बुक हो, जो भी है, आप ध्यान से देखिए। आप इसमें पढ़ेंगे कि अम्ल क्षार और पीएच पैमाना क्या होता है, ठीक है, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है। अब देखो पीएच पैमाने को पढ़ेंगे, अम्ल क्षार की परिभाषा पढ़ लेना, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या होती है अब इसको पढ़ेंगे, ठीक है। धोने वाला सोडा की पर, आपको ये पूछ लेता है कि कहाँ यूज होता है, उसका सूत्र बताइए, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने की विधि और उनको उपयोग कहाँ किया जाता है वो आप देखेंगे, ठीक है। बस इतना ही देख लेना, बाकी बिंग वाटर को छोड़ देना, ठीक है, और व्यंजन चूर्ण को भी छोड़ देना, छोड़ हटाओ, खत्म करो, इतना पढ़ लो, ठीक है। उस, उसके बाद में तीसरा जो चैप्टर आप पढ़ोगे, तीसरा चैप्टर में आप चैप्टर हो जाएगा धातु और अधातु। इसमें क्या क्या पढ़ोगे, इसमें पढ़ोगे आप सक्रियता श्रेणी क्या होती है, खनिज किसे कहते हैं, अस्क की परिभाषा, निष्पात, भर्जन, ठीक है, और धातु मल मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, धातु मल किसे कहते हैं, गालक, विरगम छोड़ देना, संलक्षण को छोड़ देना, मिश्रित और मिश्रित धातु जो होती है, मिश्रित धातु, इसको आप देख लेंगे, धातु धातु कर्म को देख लेना, धातु कर्म की परिभाषा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। छोटी छोटी परिभाषाएं होंगी, बड़ी नहीं होंगी, बड़े आराम से आप क्वेश्चन करके आएंगे। क्वेश्चन कोई भी छूटता है आपसे, याद रखना, कोई छूटता है तो बना बना के क्वेश्चन करके आना, बिल्कुल छोड़ के नहीं आना है, इस बात को याद रखना है आप सभी को। समझ रहे हैं मेरी बात को, ध्यान से समझ लेना जो बोल रहा हूँ, बिल्कुल छोड़ के नहीं आना है, ध्यान से पढ़िए, अच्छा पढ़िए, बेहतर करिए, ठीक है। अब उसके बाद में देखो क्या करना है तुम्हें, ध्यान से देखो, चौथे चैप्टर में आ जाइए। चौथे चैप्टर में आप लोग क्या क्या पढ़ेंगे, चौथे चैप्टर में आप लोग पढ़ेंगे, ठीक है, 2022 का पेपर जो होने वाला है, यूपी बोर्ड का हाल ही में होने वाला है, किसी और का होने वाला है तो भी आप देख सकते हैं, लेकिन यूपी बोर्ड ही एनसीईआरटी हो तब। उसके बाद में देखो कार्बन किसे कहते हैं, आईपीसी नाम पूछेगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको रट लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट आईपीसी नाम पूछेगा। समायवेता पूछता है, श्रेणी आपसे पूछता है, और हाइड्रोकार्बन को छोड़िए, समजात श्रेणी और समजातीय श्रेणी जो होती है उनको आप श्रृंखला को पूछता है, अब इसको देख लेना, हो सके तो देख लेना वरना छोड़ देना, इनको आप जरूर पढ़ेंगे, आईपीसी नाम को, समानता को और कार्बन क्या होता है। और एथेनॉल, एथेनॉल किण्वन की परिभाषा पढ़ेंगे, किण्वन साबुन कैसे प्रकार से बनाया जाता है, साबुनीकरण के बारे में, दहन अभिक्रिया क्या होती है, योगात्मक अभिक्रिया के बारे में पढ़ेंगे, बहुलीकरण मोस्ट इंपोर्टेंट है, बहुलीकरण, प्रतिस्थापन अभिक्रिया को आप पढ़ेंगे, किण्वन मैंने ऊपर बता चुका हूं यहाँ, तो यहाँ छोड़ दीजिए, ठीक है। एसिटिक अम्ल क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे, बस इसको छोड़ देना, कार्बनिक अम्ल को छोड़ देना, ठीक है। अब समझ रहे हो मेरी बात को। चलो पांचवें चैप्टर में आ जाओ। पांचवें चैप्टर में क्या क्या पढ़ोगे, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, जो भी मैं आपको बॉक्स में बंद कर रहा हूँ वही पढ़ना है। विद्युत ऋणात्मकता ऋणात्मकता किसे कहते हैं, आप इसको पढ़ेंगे, ठीक है। आधुनिक आवर्त नियम जो होते हैं आवर्त सारणी के, आवर्त नियम जिसे कहते हैं, मेंडलीफ के आवर्त नियम को पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में मेंडलीफ के आवर्त समीकरण के लाभ और दोषों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्या लाभ है क्या दो, दोष है, आप सिंपल तरीके से मुझे पता है, बहुत जबरदस्त तरीके से करके आएंगे, बस इतना पढ़ लेना, बाकी इनको छोड़ देना है। छठे चैप्टर में आप क्या क्या पढ़ेंगे, छठे चैप्टर को देख लीजिए। जो है जैव प्रक्रम क्या होता है, जैव प्रक्रम को पढ़ने के लिए आप देखो जैव प्रक्रम, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण को देखेंगे, प्रकाश संश्लेषण को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। श्वसन क्या होता है, इसको देखो, श्वसन, सॉरी श्वसन को आपको पढ़ना पड़ेगा, श्वासवास जिसे कहते हैं, श्वासवास यहीं आकर आ जाएगा, श्वसन के अंदर आ जाएगा, श्वसन, श्वसन के अंतर्गत श्वासवास आ जाता है, ये पूरा आप पढ़ेंगे यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा क्वेश्चन एक ही होगा, ठीक है। और, और श्वसन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है ऑक्सी शोषण, एक तो है अनॉक्सी शोषण। दोनों शोषणों को देखने ला ये प्रकार होते हैं, ऑक्सी शोषण, अनॉक्सी शोषण, ठीक है। उत्सर्जन तंत्र क्या होता है, आप उत्सर्जन तंत्र को भी आप पढ़ेंगे, उत्सर्जन तंत्र को भी आप पढ़ेंगे, ठीक है।
उत्सर्जन तंत्र को भी आप पढ़ेंगे, ठीक है बेटा, समझ में आ रहा है सभी को। चलो उसके बाद में आप देखेंगे रुधिर के बारे में। रुधिर क्या होता है, ठीक है, लसिका, रुधिर लसिका, दोनों में अंतर पूछ लेता है। धमनी और सिरा में अंतर पूछता है। धमनी और सिरा क्या होती है? धमनी में बेटा शुद्ध रक्त बहता है, बहता है, और सिरा में अशुद्ध रक्त बहता है। बाष्पोत्सर्जन क्या होता है? बाष्पोत्सर्जन को याद करेंगे। बिंदु स्राव क्या होता है? खुला और जो खुला और बंद रक्त परिसंचरण होता है वो कैसे होता है, आप इसको पढ़ेंगे। आहार नाल इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, आहार नाल इसमें पाचन बोलते हैं, ये पूरा प्रोसेस यही देखने को मिलेगा। अब अब देखो सातवां चैप्टर तो आपको तीस परसेंट जो हटा दिया गया वो हटा दिया गया। आठवें चैप्टर में आप देखेंगे जैसे कहते हैं जीव जनन कैसे करते हैं, ये आपका चैप्टर का नाम हो जाएगा जीव जनन कैसे करते हैं। इसमें आप क्या क्या पढ़ेंगे ध्यान से देखो, <coughs> देखो ध्यान से आप पढ़ोगे पौधों में लैंगिक जनन के बारे में, ठीक है। परागण की परिभाषा क्या होती है, परागण कण क्या होते हैं, परागकणों के बारे में भी देखेंगे। कायनिक जनन की वहाँ मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, कायनिक जनन। जनसंख्या वृद्धि हो रही है तो आप किस तरीके से उसको नियंत्रण करेंगे, वही ना, गर्भनिरोधक गोली खाकर, कंडोम का यूज कर कर, ये सब कुछ आप देखेंगे, ठीक है। निषेचन फर्टिलाइजेशन क्या होता है, मतलब दो निषेचन मादा। अब देखो पुरुष और मादा स्त्री के जनन अंगों को देखेंगे, जनन अंग जानते हो आप, सभी लोग जानते हैं, उसके बारे में आप देखेंगे, ठीक है। विजेनिया वगैरह और स्पर्म वगैरह देखेंगे, वो सब कुछ वहीं आता है, ठीक है। उसके बाद में लैंगिक जनन के अंतर्गत आता है ये, लैंगिक जनन के अंतर्गत इसमें, और आन कह सकते हैं आवृत जीवी पौधों में के बारे में आप देखेंगे, आवृत जीवी पौधों के बारे में। बाकी आप जो परागण को मैं अंतर, इसको अंतर छोड़ देना, ये छोड़ देना ये क्वेश्चन, ठीक है। बाकी आप इतना पढ़ेंगे। उसके बाद में नमा जो चैप्टर आता है, नमा चैप्टर आता है अनुवंशिकता और जैव, कह सकते हैं जैव विकास के बारे में। अनुवंशिकता और जैव विकास क्या होता है, तो मेंडल के अनुवंशिकता नियम के बारे में पढ़ेंगे। मेंडल के अनुवंशिकता के जो नियम थे वो, और लिंग गुणसूत्र किसे कहते हैं आप ये पढ़ेंगे। उत्परिवर्तन बाद परिभाषा, छोटी छोटी परिभाषा होती है, शॉर्ट में आप याद कर लेंगे। डीएनए आरएनए में आप अंतर पढ़ लेना, डीएनए और आरएनए में, ठीक है, आरएनए में डीएनए आरएनए में अंतर। जीवाश्म क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट, जीवन की उत्पत्ति कैसी होती है, जीन्स क्या होते हैं, ठीक है, द्वय संक्रमण, द्वय संकर संक्रमण क्या होते हैं, आप इसको पढ़ेंगे। डार्विनवाद, लैमार्कवाद आप पढ़ेंगे। लिंग निर्धारण ऊपर बता रखा है, डार्विनवाद और लैमार्कवाद ये दोनों पढ़ेंगे, ठीक है, डार्विनवाद और लैमार्कवाद अच्छी तरीके से। उसके बाद में दसवां चैप्टर प्रकाश परिवर्तन अपवर्तन के बारे में देखेंगे, तो प्रकाश का अपवर्तन पढ़ लेना, प्रकाश का परावर्तन पढ़ लेना, अपवर्तन और परावर्तन दोनों देख लेंगे, परावर्तन अपवर्तन। और आपको वक्रता केंद्र पढ़ लेना, ये वक्रता केंद्र के बारे में। और अवतल आप स्कैन का नियम, स्केल स्नेल का नियम पढ़ेंगे, स्नेल का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है, अपवर्तन के नियम को पढ़ेंगे। और बाकी ये दर्पण फर्पण जो है उसके बारे में आप सब जानते ही होंगे, उसके बारे में पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये सब कुछ हमने पढ़ा रखा होगा। ये आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ये वाला, इसको ध्यान दीजिए, ये वाला क्वेश्चन और ये और ये, बस यहाँ से ये तीन चार में से एक क्वेश्चन आ जाएगा, दो क्वेश्चन फंस जाएंगे बड़े आराम से।
ग्यारहवें चैप्टर में मानव नेत्र और रंग के बारे में जब बात करें तो आपको बस निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष को याद कर लेना है बस, ठीक है। दो दृष्टि दोष होते हैं और बाकी संजन क्षमता याद कर लेना। मानव का नेत्र के बारे में पढ़ लेना बस, बाकी यहाँ कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद में एक बारहवें चैप्टर में हम देखेंगे विद्युत का जो पेपर होता है, विद्युत पार्ट से यहाँ से क्या क्या देखेंगे, विद्युत धारा की परिभाषा पढ़ लेना, आमीटर को छोड़ना, ओम मीटर के ओम का नियम पढ़ लेना, ओम का नियम मोस्ट इंपोर्टेंट है। विद्युत और प्रतिरोधक का संयोजन के बारे में पढ़ेंगे, ओम का नियम मैं ऊपर बता चुका हूँ तो वहां पढ़ेंगे। और प्रतिरोध का समांतर क्रम संयोजन, मतलब समांतर क्रम जानते हैं, जैसे कि R one plus R two plus R three, ये होता है समांतर क्रम, ठीक है। उसके बारे में आपको देखने बनता है, बराबर आर होता है, ठीक है, R one R two R three बराबर आर सिद्ध करिए, ये इस तरीके से क्वेश्चन बनता है। तो इस तरीके से आप याद करके जाएंगे। उसके बाद में ये क्वेश्चन बनता है लेसन तेरह में विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के बारे में। इसमें आप क्या पढ़ेंगे, देखो फिर यहाँ बोलता है कि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, ध्यान रखो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, ये देख लेना। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में हो सके तो इसको छोड़ देना, लेकिन इसको जरूर देख लेना, ये वाले क्वेश्चन को आप जरूर देख के जाएंगे। ये देखो ध्यान से कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में, ठीक है, प्रेरित धारा डायनेमो के बारे में, ठीक है, और दृष्टि धारा किसे कहते हैं, मोटर सिद्धांत, विद्युत मोटर का सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, और दृष्टि धारा जनित्र का सिद्धांत के बारे में, बस इतना पढ़ लेना, ये चार क्वेश्चन देख लेना बस बहुत जाएंगे। चौथे चौदहवें चैप्टर में जाएंगे, चौदहवें चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे जीवाश्म ईंधन क्या होता है, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन और सौर ऊर्जा के बारे में, ठीक है, सौर ऊर्जा क्या होती है। प्रेशर कुकर पढ़ सको तो प्रेशर कुकर पढ़ लेना, वो सौर मंडल कुकर की बात करेगा, बाकी कुछ नहीं है। बायोगैस पढ़ लेना, ठीक है, बाकी बस बाकी सब छोड़ देना, बाकी यहाँ कुछ नहीं देखने को लिए। पंद्रहवें चैप्टर में पर्यावरण का चैप्टर है हमारा, पंद्रहवां चैप्टर, इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे ध्यान से देखो, यहाँ हम प्रदूषण को पढ़ेंगे बस, बाकी हमें आहार श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला, ठीक है, फूड फूड चैन एंड खाद्य चैन जो होता है, तो जैविक आवर्धन जो छोड़ देना, आप प्रदूषण को याद कर लेना, तीन से चार प्रदूषण आपसे पूछेगा, यहाँ से बस प्रदूषण आएगा, बाकी कुछ नहीं आएगा हमारे पर्यावरण से। एक प्रदूषण लिख लेके आएगा वो पढ़ लेना। सोलहवें चैप्टर से जैसे कि जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ये तो आप सब बना के लिख दोगे ना, मुझे पता है सब बना बना के लिख दोगे, ठीक है, ध्वनि प्रदूषण के बारे में। अब यहाँ देखो सोलहवां चैप्टर आता है, इसमें आपको देखना है चिपको आंदोलन, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा चिपको आंदोलन, और जल का संरक्षण आप इस तरीके से करेंगे, और साधन का प्रवर्धन छोड़ देना, प्रदूषण मैं ऊपर बता चुका हूँ, बस इतने जल का देखो चिपको आंदोलन और जल का संरक्षण आप ये देख लेना। ये था 2022 में आने वाले क्वेश्चन, मतलब कि कल यूपी बोर्ड का पेपर है, तो कल के पेपर में आप ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है, और कोई दिक्कत है तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना, कोई भी दिक्कत है कहीं से कहीं तक, तो चैनल को सब्सक्राइब करके अभी दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching video, bye bye दोस्तों।